GAURAV SHARMA, जिन्होंने 17 साल की उम्र में powerlifting की शुरुआत की, वे इस खेल के शानदार खिलाड़ी हैं। उन्होंने यूरोपीय चैंपियनशिप में दो गोल्ड मेडल जीते थे। उन्होंने 242 किलोग्राम की लिफ्ट के साथ एक नया विश्व रिकॉर्ड भी बनाया था। दिल्ली के एथलीट ने इंग्लैंड में 2016 विश्व powerlifting चैंपियनशिप में दो गोल्ड मेडल जीते। इससे पहले 2007 में उन्होंने न्यूजीलैंड में कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में चार गोल्ड मेडल जीते थे। एक वेटलिफ्टर के रूप में गौरव ने द्रोणाचार्य अवार्डी कोच भूपिंदर धवन के मार्गदर्शन में powerlifting की ओर रुख किया। दिलचस्प बात यह है कि वो शुद्ध शाकाहारी हैं और मांस या मछली या अंडे खाने से इनकार करते हैं क्योंकि उनका मानना है कि वे मानव शरीर में बीमारी पैदा करते हैं। वो छह फीट तीन इंच लंबे हैं और वजन 160 किलो है। गौरव का मानना है कि उनकी ताकत शुद्ध शाकाहारी होने से है। गौरव भी चांदनी चौक के एक मंदिर में MAHANT पुजारी हैं।
नहीं नहीं, ये सब ये सब ये सब जीभ का टेस्ट है हमारी। मांस मच्छी नॉनवेज खाना सब जितना भी है हमारी जीभ का टेस्ट है, इसके बाद कुछ नहीं है खाना। और मैं मानता हूँ कि नॉनवेज खाने से ताकत नहीं आती और आप एक बीमारी की तरफ और एक शरीर को नुकसान की तरफ लेते जाते हैं। <clears throat> जो लोग नॉनवेज भी खाते हैं आज की डेट में आप उनको भी देख रहे होंगे कि डॉक्टर एक एज आने के बाद बोलता है कि आप नॉनवेज आप छोड़ दीजिए, अब आप वेज पे आ जाइए। और वेज के साथ साथ आजकल चलता है वेगन चल रहा है कि वेगन पे आ जाइए। तो ये सब क्या है, क्यों छोड़ रहे हैं आप लोग नॉनवेज? कहीं ना कहीं तो आप मान ही रहे हैं ना कि इससे ताकत नहीं आ रही, इससे नुकसान ही हो रहा है। यहाँ तक कि नॉनवेज खाना छोड़िए कि जो गाय से, जो बकरी से जो हमें क्रीम, दूध, ये सब चीज़ें मिल रही हैं वो भी छोड़ रहे हैं, प्योर उस पर आ रहे हैं वेगन पे। तो कहीं ना कहीं लोगों को पता चल रहा है और लोग आ रहे हैं इसकी तरफ भी। और मांस मच्छी खाने से कोई ताकत नहीं आती। मैं प्योर वेजिटेरियन हूँ, छः फुट तीन इंच हाइट है मेरी, 160 किलो वज़न है और खूब गोरों को छक्के छुड़ा रखे हैं, कोई ऐसी बात नहीं है।
तो आपका डाइट
डाइट प्लान देखिए सारा तो मैं नहीं खोल पाऊँगा आपको, कुछ चीज़ें होती हैं जो सीक्रेट भी होती हैं। उसके अलावा जैसे दूध बहुत लेता था मैं, मैंने कोई सप्लीमेंट यूज़ नहीं करे आज तक बॉडी पे, मैं बताऊँ आपको। आज की डेट में बहुत चल रहा है, आप देख रहे होंगे डोप में भी आ रहे हैं, पीछे कई स्पोर्ट्समैन डोप में भी उठाए गए हैं, तो वो सब एक गलत दिशा की तरफ जा रहे हैं। तो उन सबको मैं यही कहूँगा कि प्योर जो आपकी डाइट में जो पावर आ सकती है वो कभी इंजेक्शनों से पावर और सप्लीमेंट से नहीं आ सकती। आप मैं मेरे गुरुजी से जाकर के भी पूछ सकते हैं अभी कि मैंने कभी कोई प्रोटीन भी नहीं खाया होगा, कभी कोई अमीनो भी नहीं, क्रेटिन भी नहीं, कुछ भी नहीं लिया होगा मैंने, और उसके बाद जाकर मैं चैंपियन बना। तो दूध लेता था, घी लेता था मैं गाय का, पनीर लेता था, दाल लेता था, ओट्स लेता था, रागी की रोटियां खाता था। उसके अलावा एक गुच्छी की सब्जी होती है वेजिटेरियन में, वो लेता था मैं। और उसके अलावा एक कीड़ा जड़िया कोर्स होता है वो करता था जड़ी बूटियों में। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं, वो सब करनी पड़ती हैं, तो अच्छा रहता है वेजिटेरियन में आपके लिए। जी।